हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ अमरित आप सभी का स्वाकत है हमारी यूटू चैनल में सिंकार्स इंफो में आज हम एक कंपेरिजन वीडियो लेकर आए हैं जिसमें कि हम मारूती ब्रेजा और किया सोनेट का एक पेट्रोल इंजन को कंपेर करेंगे हम पेट्रोल इंजन इसलिए आज कंपेर कर रहे हैं क्योंकि मारूती ब्रेजा में ओनली पेट्रोल इंजन आता है डीजल इंजन नहीं आता तो आज हम इस comparison वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम मारूती ब्रेजा की बात करते हैं इसके exterior looks की बात करें तो इसको हाली में ही एक facelift मिला था जिसमें कि इसके headlamps में प्रोजेक्टर headlamps और एक new grill with chrome finish आपको थोड़ी से एक बहतरी लुक में आपको ब्रेजा आ गई थी ब्रेजा को एक बहतर लुक मिला था जिसमें कि आपको rare lights में आपको काफी जाद इंप्रूब मिली थी तो अगर overall देखा जाए तो ब्रेजा काफी जादा एक अच्छी लुक के साथ आती है अब इसके interior की बात कर ली जाए तो interior में कोई खास change नहीं आया था interior आपको थोड़ी से इसमें basic ही मिलता है full black finish only hard touch materials ही मिलते हैं आपको soft touch materials नहीं मिलेंगे तो इसमें hard plastic का काफी जादा use किया गया है तो interior से थोड़ी से basic look के साथ ही आती है लेकिन अगर overall देखते हैं तो ब्रेजा काफी जादा अच्छी लगती है अब बात करते हैं किया sonet की Kia sonet के exterior looks आपको काफी जादा अच्छे लगेंगे इसमें आपको काफी जादा बहतर design आपको tail lights with projector headlamps आपको मिलते हैं इसमें यह ब्रेजा से थोड़ी सी जादा up market जूर फील होगी आपको exterior से यह ब्रेजा से काफी जादा शांदार लगती है अब interior की बात कर लीचा तो interior में भी आपको इसमें big test screen मिलता है काफी जादा एक अच्छा infotainment system मिलता है ब्रेजा के मुकाबले पर आपको dashboard design भी आपको काफी जादा अच्छा मिलता है जिससे कि यह ब्रेजा से थोड़ी से एक up market जूर फील होती है तो अगर looks से की बात की जाए तो आपको Kia Sonet थोड़ी सी जादा अच्छी फील होगी अब बात करते हैं engine और transmission की ब्रेजा में आपको 1.5L का petrol engine मिलता है जो की 103BHP की power generate करता है और 138Nm का talk generate करता है वहीं पे Kia Sonet में आपको 1.2L का petrol engine मिलता है जो की 81BHP की power generate करता है और 115mm का talk generate करता है अगर engine के लिहाज से देखा जाए तो यह ब्रेजा काफी जादा आगे निकल जाती है engine आपको Sonet में काफी जादा छोटा दिया गया है कम power generate करने वाला engine आपको मिलता है दोनों ही गाड़ियों में आपको 4 cylinders engine ही मिलते हैं दोनों ही गाड़ियों में gears भी आपको 5 gears option ही मिलेगा ब्रेजा में company claim करते हैं को 17 km per litre की mileage मिलेगी वहीं पे Sonet में company claim करती है 18 km per litre की mileage तो यह mileage में भी कोई खास फरक नहीं है तो अकर engine के लिहाज से देखा जाए तो यहाँ पे ब्रेजा काफी जादा आगे निकल जाती है और Sonet काफी पीछे रह जाती है अब यहाँ पे dimensions की बात कर लेते हैं ब्रेजा और Sonet दोनों में 395 mm की length मिलती है और width भी दोनों में same मिलती है 1790 की और height भी almost same मिलती है ब्रेजा में 1640 की और Sonet में 1642 की तो यहाँ पे dimensions के recording देखा जाए तो दोनों ही गाड़िया बेहत same है कुछ फरक नहीं है और wheelbase भी दोनों में 2500 mm का ही मिलता है और यहाँ बूट-space की बात कर ली जाए तो ब्रेजा में आपको 328 liters का boot space मिलता है और वहीं पे Sonet में 392 liters का boot space मिलता है boot space आपको थोड़ासा जादा मिलता है Sonet में Dimensions में देखा जाए तो दोनों गाड़िया में कोई खास फरक नहीं है दोनों ही गाड़िया एक डम बराबर ही है और दोनों की road presence भी same ही लगती है बात करते है pricing की कि आपको कितना pay करना पड़ेगा सबसे पहले ब्रेजा की pricing की बात करते है ब्रेजा शुरू होती है 7.69 lakhs और जाती है 11.34 lakhs यह prices एक शुरू में अब Sonet के pricing की बात कर लगते है Sonet शुरू होती है 7.15 lakhs और जाती है 13 lakhs तक तो यह prices एक शुरू अगर देखा जाए तो pricing में कोई खास difference नहीं है दोनों ही गाड़ियां शुरू होती है लगबग सेम ही prices लेकिन Sonet एक लाक महेंगी है क्योंकि उसमें जादा features आते है Sonet में आपको sunroof भी मिलता है Sonet आपको जादा features offer करती है जैसे कि आपको sunroof और एक ventilated seats इसलिए Sonet का price सोड़ा सा जादा हो जाता है लेकिन overall देखा जाए तो दोनों का variants के हिसाब से दोनों का price लगबग सेम ही है सिरफ आपको features के लिए ही premium price करना पड़ेगा अब बात करते है final verdict की कि आपको कोंसी गाड़ी लेनी चाहिए अगर आपको गाड़ी चलाना फसंद है और आप गाड़ी जादा drive करते हैं तो आपको ब्रेजा के साथ जाने चाहिए कि कोई ब्रेजा में आपको एक tapy engine मिलता है जादा power मिलती है और एक silent engine भी आपको ब्रेजा देती है लेकिन अगर आपको जादा features चाहिए आपको power से कोई जादा लेना देना नहीं है तो आप sonet के साथ जा सकते हैं एक well balanced car बन जाती है sonet और looks भी आपको बहतर मिलती है sonet में यह था आज का अमारा comparison वीडियो अब आपको decide करना है कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी है अगर आपको कोई भी सवाल हो तो मैं comment section में जुरूर पूछें मुसका जवाब जुरूर देंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो like share and subscribe चुरूर करें thanks for watching हमारी बचल लगिया वREW मारी साण कि लिवादर आपको कुरूर आपको को कि अजल झाल झाल